साड़े यूट्यूब चैनल समाईला टेटोरियल विज्टोहडा स्वागत है जे कर तुसे आजे तक साड़े इस चैनल नो सब्सक्राइब नहीं किता है तो किर्पया करके इसनों सब्सक्राइब जिरूर करो आते बेल लाइकन नो प्रेस करना ना पुलो ताजो तानुसाडिया नवी वीडियोस दे नोटिफिकेशन नालो नाल मिल दे रहन मैं ब्रिजराज कंप्यूटर फ्कैलिटी आज असी विशा कंप्यूटर साइंस जमात दस्वी पार्ट एक ओफिस टूल जेच इस पार्ट दे शोटे उत्रावाले प्रशन ते वड़े उत्रावाले प्रशन पढ़ांगे ते यह पार्ट शुरू करने तो पहला तो दसना चावाँगा कि इस पार्ट दे प्रशन उत्तर जेड़े है और न्यूस लेपस दे कोडिंग लिए त्यार किते गेने ते ओफिस टूल्स वेच कुछ एप्लिकेशन सॉफ़वेर शामल हुन दे हन जेड़े साधे ओफिस दे कमा विच साधी मदद कर देने जेड़ा दे मदद आसी मानलों को लेटरे ड्राफ्ट करनी है लेटरे टाइप करनी है और अचे अच स्टेमेट बना नहीं है स्टाफ दे डाटा दो सेब करना है वो स्टी ओफिस टूल्स दी मदद आसाणी नाल कर सकते हम कि सब्लब पहला गाल करते हैं शोटे उत्रावले प्रशन पैला प्रशन है ओफिस टूल्स दी प्रवाशा दियो ओफिस टूल्स वेच दिपकुछ डाटाबेस मेनेमेंट सिस्टम आ दी ओफिस टूल्स ओफलाइन आते ओनलाइन दो किसम दे हन तनुदार अंदस दिया है वर्ड प्रोसेसर वर्ड प्रोसेसर दा मतलब जिमें की MSWord एक ओफलाइन सोफ्ट्वेर है स्प्रेडशीट MS Excel प्रेजेंटेशन MS PowerPoint ते डाटाबेस मेनेमेंट सिस्टम मीन्स MS Access जेकर सी ओनलाइन चे गाल करिये वर्ड प्रोसेसर दी ते ओनलाइन वर्ड प्रोसेसर हों दा गूगल शीट्स जेकर प्रेजेंटेशन दी गाल करिए ते ओनलाइन जेडि प्रेजेंटेशन है उन्नुक्राइग जैंद है। गूगल स्लाइट्स ह त् shoreline application software नो end user applications भी क्या जन्दा है application softwares दी वर्तो किसे खास काम नो करन लई किती जन्दी है जिदा ms word चासी letter type कर दे है excel चे calculations कर दे है powerpoint चे presentation बनाऊंदे है एना तो बगार computer काम कर सकता है एना नो बनाऊना असान है एना दी कीमत काट हुंदी है उधार नो जो ms word पहले वितस है कि ms word चासी letter type कर सकते है word processor software है ms excel spreadsheet software है calculations कर सकते है ms powerpoint एक presentation software है air chip slides बना सकते है presentation मना सकते है ms access एक database software है एना दी आइकन कुछ इस तरह हुंदेने question no.3 word processor tools दिया कुछ उधारना हेट लिखे हुं सार हन number 1 ms word ms word दा पूरा ना Microsoft word है एक word processor software है ते एदा आइकन कुछ इस तरह नजर आंदे नमबर दो wordpad wordpad भी Microsoft company दा product है but wordpad ची features cartoon दे रहे है यह अपए ms word नो wordpad ना compare करिए तो दस्तक दे हैं कि wordpad विच भी आपा typing कर दे हैं ms word भी करते हैं बट जेकर आसी किसे file में protect करना है password लगाना है ते आपए ms word लगा सकते हैं पर्मेट हों दे फाइल नों save कर ली but wordpad भी बड़े limited format हों देने file नों save कर ली नमबर तेन word perfect ते word perfect जेड़ा coral company दा product है गया जिस तरह ms word Microsoft company दा product है नमबर चार open office writer open office writer जेड़ा है Apache company दानद है ते open नों इसली क्या जंद है कि open office writer software है इसनों सी किसे भी operating system ते run कर सकते हैं चाहे हो Windows है चाहे Linux है, Unix है जा Mac है नमबर पांच जेड़ा है Google Docs Google Docs जेड़ा है एक online word processor tool है एड़े वे चैसी online असानी नाग काम कर सकते हैं ते एड़े लिसा नों किसे किसम दे लसंस दी, जा software नों download करन दी, लोड नी पहन दी इसनों सी open ही यसे भी web browser चे open कर सकते ते एड़े वेचे फाइन दी sharing जेड़ी है वही बड़ी असान है चोथा प्रशन है Multimedia Tools बारे लिखो Multimedia दो शब्दा Multi अते Media तो बनेया है Multi दा अर्थ है एक तो वद अते Media दा अर्थ है माद्यम में इसकी जेड़े वेचे एक तो वद माद्यम होन माद्यम केड़े केड़े उन देने वह उन देने Text तस्वीरां Audio वीडियो अते Animation आदी So Multimedia वेच Text तस्वीरां Audio वीडियो आते Animation आदी शामल हुन दे हन उदारनवजो Media Player Real Player जा Adobe Flash Player तुसी मालनो अपने Mobile ते कोई वीडियो चलान दे हो ओद देने को Player open हो है वह चाहे Media Player है जा Real Player है सो जड़ी साथ यह Video Files आगी है ओणानवसी किसे भी Player open कर सकते हाँ जड़ी साथ एक गाने है तो ओद देने साथे को Music Player होंदा है नमबर पांच Google Docs दा वर्नन करो इस दा पूरा नाम Google Documents है Google Docs एक Online Word processor है जिदा MS Word Offline होंदा ना तो Google Docs Online है एक मुफ्त Word processor है एक Google Company वलो त्यार किता गया है Google Docs वेच असी Online Document बना सकते हाँ आते Edit भी कर सकते हाँ Google Docs नो असी Online Share भी कर सकते हाँ मेंस कि असी Sharing दा Option होंदा है असी एक को समय दे Share कर सकते हाँ ते जेकर असी अधेटर ती पावर दे दिये ते जेड़े येड़े यूजर नो असी File Share किती है और उधेच असानी ना Edit कर सकता है ते अपना Data भी Enter कर सकता है जदकी Offline येड़े साथे Software ने उना विच अजिहा नहीं होंदा इसनों से Web Browser आते तो ना ते चला सकते हैं Google Docs है Google Chrome है Mozilla Firefox है वह दे चला सकते हैं आप भी Google Docs उते भी रन कर सकते हैं इस दा आइकन कुछ इस तरह नजर आंदा है ते आपन करांगी तो ये कुछ इस तरह नजर आवेगा ते आदा फाइदा की है ते उपर दी देख रहे हैं आदा आइकन नजर आ रहे है अनो असानी ना शेयर करके पेज सकते हैं तो जएदना की होगे येदे यूजर नो पाफाइल पेजी है अंव असानी ना रेचर डेटा एंटर कर सकता है अगे है बड़े उत्रावले प्रशन ते पहला है सॉफ्ट्वेर की हुन्दे हन वक्वक किसमा दे सॉफ्ट्वेर्स दावरनन करो प्रोग्रामा दे समों नूं सॉफ्ट्वेर क्या जान्दा है सॉफ्ट्वेर नूं देख्या जा सकता है पर शुय है नहीं जा सकता कि सोफ्टवेइर में भूसी मैसूर्स कर सक दें इसे फियल कर सकlan दे हां सोफ्टवेइर दो किसंद हम दे हम एक्कुन दा सिस्तम सॉफ्टवेर एदेचे तो अडरी ऑपे शीस्टम आयें दिल ज्री जै में कि विंडोज 7 वन विंडोज एट विंडोज 10 मैक ओपरेटिंग सिस्टम जड़ा एपल दा हुंद है लाइनिक्स ते यूनिक्स ते नंबर दो एप्लिकेशन सॉफ्ट्वेर एप्लिकेशन सॉफ्ट्वेर किसे खास काम नों कर लिए वरते जान देने जिए मैं कि तुन दसे है पहले भी एमस वार्ड, एकसल, पावर्पाइंट, अकसेस यह पीडिया फाइल खोल लिए है जाँ जीमेल, पेंट, गूगल ड्राइब ए लग लग तो आटेकी ने एप्लिकेशन सॉफ्ट्वेर ते पहले काल कर दे हैं सिस्टम सॉफ्ट्वेर कंप्यूटर दे सारी कार्ज पर नाली लुक कंट्रोल कर दे हन सिस्टम सॉफ्ट्वेर दा हार्डवेर ना सिद्धा संपर्क होंदा है मैं इसके सिस्टम सॉफ्ट्वेर हार्डवेर ना सिद्धे तोर्ते जुड़या होंदा है तो बगाएर कंब्यूटर काम नहीं कर सकता मैंज की तो आठें कंब्यूटर चाहिद है चाहिद है यह सिस्तम सॉफट्वेर खराब होजे कंब्यूटर काम नहीं करेगा जिमें के अपरेटिंग सिस्टम एना नों बनावना मुश्कल है एना दी कीमत ज्यादा हुं दी है पारणव जो ओप्रेटिंग सिस्टम जे में की Windows 7, Windows 8, Windows 10, Unix, Linux जा Android ते पाशा ट्रांसलेटर भी अरचा इने जे में की एसेंबलर, कंपाइलर ते इंटरप्रेटर ते जड़े सेंबलर, कंपाइलर ते इंटरप्रेटर ने एक पाश यह दे प्रोगरान नों दूजी पाश व पेरदा हार्डवेर ना सिद्धा संपर्क नहीं हुंदा, एना तो बगायर कंप्यूटर काम कार सकता है, एना नो बनावना असान है, एना दी कीमत काट हुंदी है, उदारणव जो MS Word, MS Excel, MS PowerPoint ते MS Access आ दी दूज़ा प्रशन है, ओनलाइन ओफिस टूल्स दी वर्तो दे लाब अते नुकसान लिखो, पहले बगायर करते हैं, एना दी लाब, नमबर एक, एना दी वर्तो करले खर्च काट हुंदा है, जा काट खर्च करना पैंदा है, क्योंकि यह जेड़े सॉफ्ट्वेर ने, ओन देने, यह मैं की, तुन दस्या पहले भी, गूगल डोग, गूगल शीट जा गूगल स्लाइट्स, नमबर दो, एना टूल्स नूँ डाउनलोड जा इंस्टॉल करन दी लोड नहीं हुंदी, मिस कि ए जेड़े सॉफ्ट्वेर है, है आटोमेटिकली तुसी यह वेब ओफिस टूल्स है, एर जे शेरिंग दा ओप्शन होंदा है, आसी यह दा लिंक जेड़ा है, जी इमेल दे थ्रू, इमेल दे थ्रू, यहां वट्सेब दे थ्रू, अपने जेड़े सादे को लीक से है, फ्रेंड से हैं, उना नूँ शेर कर सकते हैं, त्यो उना वेच अपने जेकर साथा कंप्यूटर खराब हो जावे ताँ भी, साथे डोकुमेंट ओनलाइन सरवरते सेव रहन देगे, मि इसकी मालू हो, तुसी अपने कंप्यूटर ते काम कर रहे हो, लैप्टॉप ते काम कर रहे हो, तुसी अपने कंप्यूटर मेंचको फाइल सेव किती होई है, कंप्यूटर खराब हो जानदा है, तो आड़ी फाइल ओ तक ओपन ही होवेगी, जो तक कंप्यूटर ठीक नहीं हो जानदा, बट जेकर तुसी ऑनलाइन ओफिस टूल जे मदद नाल, कोई गूगल डोक बनाया है, गूगल शीट बनाई है, जो गूगल स्लाइड बनाई है, तो ओ फाइल जड़ी है, ऑनलाइन सर्वर ते पर ही है, तो उसे किसे दूसरे कंप्यूटर ते बैठके, जहां किसे लैब्टॉप ते, जहां अपने मुबाइल ते उस फाइल नो ओपन करके देख सकते हो, उन्हां पर गल कर दे है, ऑनलाइन ओफिस टूल यहां नहीं है, क नमबर तो, ओनलाइन टूल्स वेच, ओफ्लाइन टूल्स दे मुकाबले कट ऑप्शन हों देने, या तो उसी कोई ओफ्लाइन टूल यूज़ करोगे न, मालों MS Word दी गाल करीए, ओधे ज़िए बड़े ज्यादा एडवांस फीचर्स हों देने, बट जड़े ओनलाइन वेच, सुरख्याली सानू, सर्विस प्रवाइडर ते निर्बर रहना पेंदा है, मैं इसकी जेड़ी कंपनी दा तुसी नेट ले आ होया है, तो उन स्क्योटी ली सुरख्याली प्राइवेसी ली ओधे ते डिपेंड रहना पेंदा है, जदकी ओफ्लाइन दे वेच, तु पहला पॉइंट है, एना टूल्स दी वर्तो करनलाई इंटरनेट कोनेक्शन दी लोड नहीं होंदी, मतलब कि ओफ्लाइन दे वेच, इंटरनेट कोनेक्शन दी लोड नहीं होंदी, तो राइट साइट ते ओनलाइन जेड़े ओफिस टूल्स है, एदी वर्तोली आपको बनावांगे वह साथे कंबिप्र वेच बनाई जदकी ओनलाइन टूल्स वेच बनाई आगीया आपको पर पर गूगल गूगल का स्वाइड यूज़ कर रहे तो गूगल तो सरवर ते स्टोर होवेगा तो तीजा पॉइंट है ओफ्लाइन टूल्ज वेच फाइला नू उस लोकल कंप्यूटर ते ही वरतिया जा सकता है जित्ते ओणा नू स्टोर किता गया हुंदा है मिन्स कि ओफ्लाइन दे वेचे ही मालोगो साथ अपना कार दा कंप्यूटर है स्कूल दा कंप्यूटर है और जबागो फाइल बनाई है ओधे वेची अपाँ फाइल नू देख सकते हां काम कर सकते हैं इता नहीं कर सकते जदकी राइट साइट ते तीजा पॉइंट है एनव प्रइज फाइलानों किसे भी थाँते बैटके बरते आजा सकता है, चुछ कि फाइलानों ओन्लाइन स्टॉर किता गया हुंदा है, चाहे तुसी अपने मुबाइल ते बैख के फाइल उसस कर लो, चाहे अपने लैप्टोप ते, चाहे युदधा है, बट तो अड़े पॉइंट है एनविच फाइल नो सानी ना शेयर किता जा सकता है क्यों क्योंकि यह ओनलें ओफिस टूल्स है एनविच उत्ते राइट साइट ते शेयर दा ऑप्शन आनद है नबर पांच ओफ्लाइन टूल्स दे विच एनविच बनाईया गिया फाइल ना थे एक को समय ते एक तो ज्यादा यूजर काम नहीं कर सकते हैं ओनलाइन ओफिस टूल्स विच एनविच बनाईया गिया फाइल ना थे एक को समय एक को एक तो ज्यादा यूजर असानी नाल काम कर सकते हैं क्योंकि फाइल नो असे ओनलाइन असानी नाल शेयर कर सकते हैं नंबर शेयर उधारव जो MS Word MS Excel MS PowerPoint आ दी एक तो आड़े ओफलाइन ओफिस टूल्स लिए जेकर ओनलाइन ओफिस टूल्स दिगाल करिए जो गूगल डोक जेड़ा है और वर्ड प्रोसेसर है मतों MS Word दी थाहां ते यूजर कर सकते हैं ते गूगल स्लाइट सपा यूजर कर सकते हैं PowerPoint दी थाहां ते आज लिए नहीं अगली वरी फिर किसे नवे टोपिक ना न मिलांगे जेकर तो आड़ेकर क्वेरी है ताथ उसी कुमेंट सेक्शन चे पुछ सकते हो जा अपने कंप्पेटर दे आपकती मद्द लेसकते हो तन किसंगा धुछ झाल को